बूद मॉर्निंग स्टुडेंट्स वेलकम टू ओनलाइन क्लास प्रोवाइड़ बाइड बाइड पब्लिक स्कूल तो हमने आपको मैट के चैप्टर टू में वन्स और टैंस करवाए थे आज मैं आपको वन हंड्रड हंड्रड के बारे में बताऊंगी चीक है तो यह क्या है बेज नंबर 26 में है तो आपको अब हंड्रड के बारे में बताया जाएगा जैसे कि हमने वन्स और टैंस के बारे में पढ़ा था जैसे देखो हमारी जो फास्ट डिजिट होती है वो क्या होती है once second क्या होती है tens और third क्या होती है hundred ठीक है तो अब आपको counting of hundreds हमें पहले counting of hundreds मतलब hundred से जो अग्गे है वो counting करनी होगी जैसे हम 100 को कैसे लिखेंगे one hundred two hundred को कैसे लिखेंगे two hundred ऐसे three hundred four hundred five hundred six hundred seven hundred eight hundred nine hundred और जैसे now count the hundreds on number line जैसे अब दे रहें हंड्रड्स दे रहें hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred six hundred, seven hundred eight hundred और nine hundred इनको आपको number line पे count करना था अब देखो जैसे हमें बने आपको बताया था कि हमने first digit first digit के आया हमारी once, second, tens third, hundred ठीक है, तो हम इसको पता कैसे लगाएंगे कि यह hundred है, तो हमारी once, tens, hundred ऐसे count करके हमें पता चलेगा कि यह hundred है अब यह देखो, हमारे पास abacus बनाया हुआ है, और यह abacus में आपको नोटबुक में बना के दिखाऊंगे कैसे बनाना है, ठीक है, जैसे हमें abacus बनाना है देखो, अब यह हमारा बना हुआ है, जैसे यह क्या है, once यह क्या है, tense और यह क्या है, hundred तो once में कितने digit है, one है, तो हम once के one लिखेंगे once का one, और tense में क्या है, tense में कोई नहीं है, तो कुछ भी नहीं है तो tense के नाम की क्या लगा देंगे हम, zero ठीक है, और hundred के नाम की one तो यह क्या हो गया हमारे पास, one hundred, one हो गया once, tense, hundred तो हम इसको क्या बोलेंगे, hundred one, hundred, one क्योंकि tense के पास, मतलब tense की जंगा हमारे पास कुछ नहीं है, महाँ पर zero है तो हम इसको direct बोलेंगे, one, hundred, one तो हम इसको कैसे लिखेंगे, o, n, e, one, hundred, h, u, n, d, r, e, d, hundred, one ठीक है, पहले हम tense में क्या लिखते थे, once, tense यहाँ पर अगर कोई digit होती ही, जहाँ आपर one digit होती है, हम यहाँ लिखते है, once अरb मतलब यह होता हमारा once, और हमारा tense, तो यहाँ पर भी वन थी और यहाँ भी वन थी हम क्या बोलते, उसको eleven, ऐसे बोलते,な, one तो नहीं बोलते 10 के साथ जोड़के बोलते न उसको 11 तो ऐसे ही आपको यहां पर करवाया गया है जैसे देखो यहां पर आपको 101 और यहां पर कितना है 102 जैसे कि टू डिजिट दी हूँ यहां हमारी पास 1 में और 10 में कोई भी डिजिट नहीं है और 100 में 1 तो 102 ऐसे ही 103 ऐसे ही 104 आपको यह काउंटिंग 200 तक ऐसे पेस नमबर 30 है आपको पहले read the numerals from 101 to 200 101 से लेके 200 तक आपको यह काउंटिंग लर्न करनी होगी तब आप इसमें अब एककस में इसको अच्छी तरह कर पाऊगे चीक है तो आपको यह अच्छी तरह काउंटिंग जो अच्छी तरह लर्न करनी होगी और फिर मैं आपको आगे करवाऊंगी 300 की काउंटिं इसे 200 से लेके 300 तक ओके स्टूडन्स हैवा नाइस डेए